आइए दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल टेक स्टडी पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मुख्यमंत्री kanya उत्थान योजना के बारे में। अगर आपने बिहार के किसी भी यूनिवर्सिटी से 25 अप्रैल 2018 के बाद स्नातक की परीक्षा पास की है, अगर आपने मुख्यमंत्री kanya उत्थान योजना के लिए फॉर्म अप्लाई किया था लेकिन अभी तक आपके अकाउंट में पैसा नहीं आया है, तो आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट आ रहा था कि सर मेरा फॉर्म स्टेटस लेवल टू में दिखा रहा है, किसी का कमेंट आ रहा है कि मेरा लेवल वन में है, किसी का कमेंट आ रहा है कि मेरा अकाउंट जो है वेरिफिकेशन हो चुका है, पेमेंट ऑप्शन भी डन बता रहा है, लेकिन अभी तक पैसा मुझे नहीं मिला है। तो जो भी आपकी समस्या हो, आपको अभी तक पैसा नहीं मिला है तो आपके लिए एक न्यूज़ निकल के आई है। अब यूनिवर्सिटी में आपको एक हार्ड कॉपी जमा करनी होगी। पहले आप जमा नहीं करते थे, पहले ऐसा रूल नहीं था, लेकिन जिनको भी पैसा नहीं मिला है, चाहे आपका फॉर्म स्टेटस कहीं पे भी पेंडिंग हो, तो आपको हार्ड कॉपी जो है जमा करनी है। कैसे जमा करनी है मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा क्या-क्या जमा करनी है, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। आप जो स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यह आज की न्यूज़ है जो मुजफ्फरपुर से प्रकाशित हुई है। विवि में जमा करनी होगी हार्ड कॉपी। अब देखिए, आप दूसरे यूनिवर्सिटी से हैं तो आप अपने यूनिवर्सिटी में पता कर लीजिएगा वहाँ पे जमा हो रही है कि नहीं, वहाँ भी जमा होगी, क्योंकि यह जो योजना है बिहार सरकार की पूरे बिहार के लिए है, लेकिन यह जो न्यूज़ निकल के आई है मुजफ्फरपुर से आई है। तो यहाँ पे देखेंगे, kanya उत्थान योजना की राशि लेने के लिए छात्राओं को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय में आवेदन की हार्ड कॉपी जमा करनी होगी। अब देखिए, आपने जो आवेदन किया था उसका आपको कॉपी यहाँ पे लगाना होगा। जो भी आपने दिया था, जैसे आपने ग्रेजुएशन का मार्कशीट दिया था, जातीय दिया था, आवासीय दिया था, आधार कार्ड दिया था, जितने भी डॉक्यूमेंट आपने ऑनलाइन अप्लाई किया था उस समय दिया था, वही डॉक्यूमेंट आपको फिर से यहाँ पे लेके जमा करना है विवि में। और देखिए यहाँ पे कहाँ जमा करना है, विवि स्थित डीएसडब्ल्यू कार्यालय में। अब यूनिवर्सिटी जाएंगे तो वहाँ पे डीएसडब्ल्यू कार्यालय है, वहीं पे आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट जो है सबमिट करना है। स्नातक पार्ट थ्री की मार्कशीट व kanya उत्थान योजना के पोर्टल की ताज़ा स्टेटस की कॉपी जमा करने का निर्देश विवि की ओर से जारी किया गया है। आप ग्रेजुएशन पास किए होंगे, आपके पास पार्ट थ्री का मार्कशीट होगा, वह लगेगा, और जो आपका फॉर्म स्टेटस बता रहा है, जैसे कि आपको फॉर्म स्टेटस लेवल वन में है, लेवल टू में है, उसका एक आपको फोटो कॉपी देना होगा। अगर आपको अभी तक नहीं पता है कि फॉर्म का स्टेटस कैसे चेक करते हैं तो मैं उस पर वीडियो बना चुका हूं, उसका प्लेलिस्ट भी बना चुका हूं, तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। सरकार ने विवि के तमाम छात्राओं की रिपोर्ट जो है मांगी है। डीएसडब्ल्यू डॉक्टर अभय कुमार सिंह ने कहा कि सरकार की ओर से स्नातक पास छात्राओं को पच्चीस हज़ार रुपये मिलने हैं। अप्रैल दो हज़ार अठारह के बाद स्नातक पास छात्राओं को इसका लाभ मिलना है। कहा कि इस अवधि के बाद जिन छात्राओं को उनके खाते में राशि नहीं आए है, वे कार्यालय में पोर्टल पर ताज़ा स्टेटस व मार्कशीट की कॉपी जमा करें।
आप जाके कार्यालय में जो है जमा कर देंगे, आपको ऑफलाइन जमा करना है, सत्यापन कर इन्हें सरकार को भेजा जाएगा। यहाँ से फिर वेरीफाई कर दिया जाएगा यूनिवर्सिटी की ओर से और डायरेक्ट जो है गवर्नमेंट को भेजा जाएगा। अभी बात करें अभी तक तो ग्यारह हज़ार छात्राओं को इसका लाभ जो है मिल चुका है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी से, जो 2018 में और 2019 में पास आउट किए थे। मुजफ्फरपुर के अलावा पूर्वी पश्चिमी चंपारण, सीतामढ़ी, वैशाली के कॉलेजों के छात्राएं और उनके अभिभावक जो है आकर लगातार बीवी से इनकी जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। आपको पता होना चाहिए कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी के अंतर्गत ये सभी जो है डिस्ट्रिक्ट आते हैं, जैसे सीतामढ़ी, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, वैशाली, मुजफ्फरपुर, ये सारे जो है एक ही यूनिवर्सिटी के अंतर्गत आते हैं। तो अगर आपको भी पैसा नहीं मिला है तो आपको ज़्यादा परेशान होने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। आप सभी के कई दिनों से कमेंट भी आ रहे थे, तो अगर आपके साथ ऐसा हुआ है, अगर आप 2018 में पास आउट किए थे, आपने फॉर्म अप्लाई किया था या 2019 में किया था या 2020 में, लेकिन अभी तक आपको पैसा नहीं मिला है, तो आप अपना मार्कशीट और जो भी आपका फॉर्म का स्टेटस है आप उसको लेकर डीएसडब्ल्यू में जमा कीजिए यूनिवर्सिटी में, फिर उसके आगे आपकी प्रोसेस जो है शुरू होगी। तो वही छोटी सी अपडेट थी, मैंने आपके पास पहुंचा दिया। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।